So hello everyone, welcome to Abhimanyu IAS number one in HCS preparation. क्यों, उसका भी कारण बताऊंगा अभी मैं आपको, दिखाऊंगा विद प्रूफ, ठीक है। चलिए, और सुनाए स्टूडेंट्स, आपकी अभ्यास की प्रिपरेशन कैसी चल रही है, मतलब आपका अभ्यास कैसा चल रहा है, क्या abhimanu IAS के साथ आपका अभ्यास बढ़िया चल रहा है? देखिए मैं आपको बताऊं, कोई भी एग्जाम अगर क्वालिफाई करना है ना, कोई भी एग्जाम, उसके लिए दो तीन चीजें बड़ी जरूरी होती है। पता है आपको, कोई भी एग्जाम, कोई भी A B C X Y Z, कोई भी एग्जाम हो आपका, सबसे पहले आपको रेगुलर बड़ा होना पड़ता है। नंबर दो, कंप्लीट your syllabus. और नंबर तीन पे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आता है ना, एक अच्छी टेस्ट सीरीज। सपोज करो आप रेगुलर भी हो, आपने ना अपना सिलेबस भी कंप्लीट कर लिया, बट अब कहीं ना कहीं लैग कर गए, और वो पोर्शन क्या था आपका टेस्ट सीरीज। क्योंकि एक्चुअली में टेस्ट सीरीज ये बताएगी जो आपने सिलेबस कंप्लीट किया या जो भी आपने तैयारी की है क्या वो सफिशिएंट है, क्योंकि टेस्ट सीरीज में उस तरह के टेस्ट होंगे जैसे आपके HCS के ट्रेंड वाइज चलते हुए आ रहे हैं, या कोई भी एग्जाम की हम बात करें बेसिकली, ठीक है, ये हर एग्जाम पे अप्लीकेबल होता है। तो अब देखो कुछ ही समय रह गया हमारा, है ना, फरवरी में तो हमारा एग्जाम ही और जनवरी आ चुका है। तो अब आपको जरूरत है एक अच्छी टेस्ट सीरीज की। अब आपको जरूरत है एक टेस्ट सीरीज की, या मैं कहूं अभिमन्यु की टेस्ट सीरीज की, तो ये ज्यादा बेटर होगा। क्लियर? अभ्यास करते करते आप टेस्ट सीरीज भी लगाएं। कैसे लगाएंगे, लिंक दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज मैं बता देता हूं, ठीक है। मैंने भी एक शब्द यूज किया नंबर वन। क्यों नंबर वन है? क्योंकि 41 से ज्यादा सिलेक्शन थी स्टूडेंट्स हमारे 2021 में, और 27 से ज्यादा सिलेक्शन जब 60-62 स्टूडेंट्स सिलेक्ट हुए उसमें 27 प्लस, ठीक है। सो नंबर वन तो है, इसीलिए क्यों? क्योंकि क्वालिटी प्रोवाइड की जाती है। अब जैसे मैं बात करूं HCS Prelims टेस्ट सीरीज जो पहले 8500 की थी, अब सिर्फ कितने की है आपके पास? ओनली 6500 रुपीज की, जिसके अंदर नंबर ऑफ टेस्ट कितने मिल रहे हैं हमें? 26 नंबर ऑफ, यहाँ पे क्वालिटी के साथ क्वांटिटी भी हमें देखने को मिल रही है, ठीक है स्टूडेंट्स। जिसके अंदर general studies के चार टेस्ट हैं कंप्लीट, और CSAT के कितने हैं मेरे पास? चार टेस्ट देखने को मिल रहे हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इजीली मिल जाएगा। Clear? What about Haryana GK? What about Haryana GK? Haryana GK का कैसे करें भाई? जिन बच्चों ने ठीक है ये कर लिया अच्छी बात है, बट क्योंकि 10 से 15 क्वेश्चन आ रहे हैं, 10 से 15 क्वेश्चन आपके प्रीलिम्स से पूछे जाते हैं, वो कैसे करें? उसका भी हमारे पास सोल्यूशन है। वो क्या, Haryana GK test series 10 to 15 questions in prelims. तो 500 एमसीक्यू मिल रहे हैं सिर्फ और सिर्फ कितने रुपए में? 400 रुपए में। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको साफ देखने को मिल जाएगा। क्लियर?
तो आपको फुल टेस्ट सीरीज जो मिल रही है छब्बीस टेस्ट के साथ सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज की, और ये सिर्फ और सिर्फ फोर हंड्रेड रुपीज में पांच सौ एमसीक्यू हमें देखने को मिल रहा है हरियाणा जीके के। क्लियर? चलिए अब देखो लास्ट क्लास में हमने क्या किया था। लास्ट क्लास में हमने किया था मेंसुरेशन टू डी, यानी हमने किसकी बात की थी, एरिया की। देखो वॉल्यूम, आज हम बात करने वाले हैं थ्री डायमेंशनल डायग्राम्स किया क्या हो, थ्री डायमेंशनल क्वेश्चंस की बेसिकली, और हम वॉल्यूम्स की बात करेंगे। क्लियर? चलिए बात करते हैं जरा आज एचसीएस सीसेट के लिए वॉल्यूम की। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आज हमारे पास। चलिए पहला क्वेश्चन क्या दिया, A hall is 15 metre long and 12 metre broad. पहले स्टेटमेंट को समझिए, व्हाट स्टेटमेंट इज सेइंग, और बीच बीच में मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता रहूंगा तो आप बीच बीच में वो नोट भी करते रहिएगा। Clear? A hall is 15 metre long, यानी कोई हॉल है, लेंथ कितनी दी है मुझे 15 मीटर, अच्छा ब्रेड्थ कितनी दी है हमें 12 metre. If the sum of area and floor and ceiling, देखो सबसे पहली बात ये क्या है मेरे पास, ये मेरे पास ऐसी है, ठीक है, ये लेंथ आ गई 15, ये ब्रेड्थ आ गई 12 मीटर, और ये हाइट मुझे पता नहीं है, ठीक है, शायद यही निकालनी होगी, नहीं वॉल्यूम निकालनी है मुझे, हाइट तो दी होगी कुछ ना कुछ करके, या कोई रिलेशनशिप दिया होगा जिससे हाइट निकाल सकूं। वॉल्यूम एलबीएच होती है, मुझे अच्छे से पता है, अगर ये आपके पास क्यूबॉइडल स्ट्रक्चर है तो। Clear? A hall is 15 meter long, 12 meter broad. If the sum of area of floor and ceiling, देखो फ्लोर मतलब आप ये बात बोल सकते हो, area of floor is equal to area of ceiling, ceiling बोलो या टॉप बोलो। लास्ट क्लास में भी थोड़ा सा मैंने हिंट ही दिया था कि टॉप और बॉटम आपका क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो मेरे पास क्या आ गया, आपको क्या बोल रहा है, देखो यहां पे कितना है, पंद्रह गुना बारह प्लस पंद्रह गुना बारह। क्लियर होगी बात? इतनी सी बात है, बिल्कुल सिंपल बात है। ये टॉप, ये आपका बॉटम का हो गया, ये आपका सीलिंग का हो गया, ठीक है, या फ्लोर या सीलिंग बोलो। Is equal to sum of area of four floors. देखो sum of area of four floors यानी सॉरी फोर वॉल्स बोला है, यानी ये क्या होगा मेरे पास, curve surface area. Curve surface area क्या होता है, perimeter of base into its height. अगर छोटे छोटे फॉर्मूलाज हमें याद होंगे तो इजीली हम इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं, बात याद रखिए। क्लियर? तो पेरीमीटर ऑफ बेस कितना है मेरे पास, पंद्रह प्लस बारह प्लस पंद्रह प्लस बारह, यहां से निकलेगी हाइट। हाइट बताओ कितनी है फटाफट फटाफट से मुझे हाइट बता दीजिए कितनी है, फिर हम करेंगे आगे। देखो ये कितना हो गया मेरे पास, पंद्रह गुना बारह एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ हो गया बराबर। ये कितना हो गया तीस और तीस और बाईस कितना हो गया अपने, तीस और चौबीस, फिफ्टी फोर एच। तो छह साठ, छह निमा चौवन, तो तीन बीस और तीन तीन, तो हाइट कितना आ गया हाइट आ गई मेरे पास बीस बटे तीन मीटर के करीब। क्लियर? क्लियर करीब नहीं, इतना ही आई है। अब मेरे को वॉल्यूम निकालनी, वॉल्यूम क्या है मेरे पास? L into B into H. Length कितनी दी है मेरे को? बारह, ब्रेड्थ बारह और सॉरी पंद्रह बारह, और हाइट कितनी निकली? बीस बटा तीन। ये कितना हो गया? चार, साठ गुना बीस कितना हो गया? Option number C बारह सौ is the right answer. Clear? तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए इस तरह के बेहतरीन प्रश्न के लिए। क्लियर? तो क्या था इस क्वेश्चन में? क्वेश्चन में रिलेशनशिप था जहां से हाइट निकलनी थी, फिर मुझे कर्व्ड सरफेस एरिया को कंपेयर करना था और मेरा इजीली आंसर निकल जाना था। क्लियर? चलिए, the circumference of a circular tape base of cylinder is 44 centimetre. मतलब सिलेंडर दिया आपको ऐसे करके, चलिए सर्कमफ्रेंस दिया, मतलब ये अगर रेडियस आर है तो हाइट क्या होगा? एच होगी, ठीक है। अच्छा, the circumference of a cylinder base cylinder is 44, यानी 2 पाई आर कितना दिया मुझे? 44, हाइट 15 दिया था, वॉल्यूम बिल्कुल आसान था क्वेश्चन। देखो सर्कमफ्रेंस 2 पाई आर यानी 2, सर्कमफ्रेंस 2 पाई आर आ गया, यानी 2 इंटू ऑफ बाईस बटे सात into R is equal to forty four, तो बाईस दूनी चवालीस, तो आर कितना आ गया ऐसे 7 सेंटीमीटर, और वॉल्यूम हमें पता है अच्छे से क्या होती है, पाई आर स्क्वायर एच, यानी बाईस बटे सात, तो सात गुना सात, और हाइट कितनी दी है मेरे को, हाइट दी है पंद्रह, तो इसे आप फाइंड आउट करेंगे। आ, देखो पंद्रह गुना बारह कितना हुआ, या बेसिकली इसको मैं कर दूँ पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, बाईस गुना ऑफ एक सौ पाँच, तो ये कितना हो गया मेरे पास, बाईस गुना ऐसे लिख लो सौ प्लस पाँच, ये कितना हो गया बाईस सौ, बाईस सौ गुना पाँच एक सौ दस, two three one zero centimetre की ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर इस क्वेश्चन का। क्लियर? जल्दी से लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए channel as well as the video, जल्दी से। चलिए, अच्छा क्वेश्चन था काफी। The slant height and radius of a right circular cone are in ratio 29 ratio 20. If its volume is four eight three, uh, four eight three eight point four pi centimeter cube, then its radius is. Super important question. How will you do this question? <coughs> कोन दिया, देखो कोन क्या होता है, कोन ऐसे जैसे आपकी बर्थडे कैप होगी, ऐसा करके स्ट्रक्चर, द स्लैंट हाइट यानी एल रेशो आर कितना दिया है, twenty nine P ratio twenty P, क्योंकि ये रेशो में दिया है पेरेंट्स, मुझे ये एग्जैक्ट नहीं बताई, ये रेशो में दिया है मेरे को twenty nine ratio twenty. Clear? मैंने बोला एल कितना आ गया मेरा ट्वेंटी नाइन पी और रेडियस कितना आ गया। ये मेरे पास एक पाइथागोरस ट्रिपलेट होता है, बट नहीं पता तो फाइंड आउट करके देखते हैं इसको जरा। ये कितना दिया मुझे हाइट एच, यानी ये नब्बे डिग्री यानी H square plus R square is equal to L का स्क्वायर, तो एच का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी पी का square is equal to twenty nine P का होल स्क्वायर। ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर कितना हुआ एट फोर्टी वन, तो eight forty one P square minus of four hundred P square, यानी कितना फोर फोर्टी वन पी स्क्वायर। तो इसका अंडर रूट करेंगे तो कितना आएगा मेरे पास ट्वेंटी वन पी। तो बीस, इक्कीस और उनतीस का मेरे पास एक पाइथागोरस ट्रिपलेट होता है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है। क्लियर? चलिए अब देखिए वॉल्यूम इस, अब मुझे वॉल्यूम दी है, यानी मेरे पास हाइट क्या आ गई ट्वेंटी वन पी, ये मेरे पास ऐसे आ चुकी है। मुझे क्या बोल रहा है, मुझे रेडियस पूछ रहा है, मतलब मुझे ट्वेंटी पी की वैल्यू बेसिकली फाइंड आउट करनी है यहाँ पे। क्लियर? मतलब पी की वैल्यू फाइंड आउट होगी तो मेरे पास इसकी वैल्यू भी फाइंड आउट होगी, कुछ ऐसा ही है। क्लियर? चलो अब ध्यान से देखो जरा, इसकी वॉल्यूम मेरे पास होती क्या है। अगर मैं बात करूं one by three pi R square H होती है, बिल्कुल यही होती है। और ये किसकी इक्वल है four eight three eight point four pi. देखो पाई से पहले पाई कट गया, so one by three R कितना मेरे पास twenty P into of twenty P into of कितना ट्वेंटी वन पी, एच हो गया twenty one P is equal to कितना four eight three eight point four. देखो तीन सात, ठीक है, तो ये मुझे चार से कटता दिख रहा है, four eight three eight point four four, ये मैं एक बार चेक करूँ, यस यही डायमेंशन है मेरे पास। तो चार पंजे बीस, देखो बारह चौके अड़तालीस, ठीक है, okay zero nine point six, one two zero nine point six आया। क्लियर? अब मेरी बात ध्यान से सुनो, जब कैलकुलेशन करनी है ना तो पूरा भाई आराम से, गलत नहीं करना, कैलकुलेटिव क्वेश्चन अगर ऐसा है आराम से कैलकुलेशन करना। देखो सात से कट रहा है, देखते हैं जरा, सात एकम सात, पांच जीरो बचा, सात सौ उनचास, फिर एक बचा, सात दूनी चौदह, फिर कितना बचा पांच छह पॉइंट आठ, तो one seventy two point eight आ गया मेरे पास, मेरे को परफेक्ट क्यूब मिल गया। ठीक है, अब ये कितना बचा मेरे पास, देखो पी का क्यूब इंटू बीस पंजा सौ is equal to one seven two point eight. Clear? ये होपफुली आपने नोट कर ही लिया होगा। क्लियर? बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये काफी, और कैलकुलेटिव भी था, ठीक है। तो कैलकुलेशन वाइज बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा रिपीटेड तो करने ही करने हैं हमने। क्लियर? तो ये मेरे पास क्या आ गया, देखो पी का cube is equal to one seven two eight divided by hundred, एक पॉइंट हटाओगे जीरो। अब ये क्या आ गया, बारह बटे दस, तो पी क्या आ गया, cube root of one seven two eight divided by thousand, यानी कितना बारह बटे दस, यानी पी की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास वन पॉइंट टू। क्लियर? पी की वैल्यू अगर वन पॉइंट टू आ गई तो रेडियस कितना मेरा, रेडियस इज ट्वेंटी पी, यानी ट्वेंटी इंटू वन पॉइंट टू यानी कितना ट्वेंटी फोर। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है इस क्वेश्चन का। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जल्दी से नोट करें इसको, जल्दी से नोट कर लीजिए। Twenty four was the right answer of this question. चलिए स्टूडेंट्स क्लियर हुआ तो थोड़ा साइड हो जाता हूँ, नोट कीजिए इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास, <coughs> बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है आज हमारे पास। The radius of base of a cylindrical tank is four metre. Okay, मतलब कोई ऐसे सिलेंड्रिकल टैंक दिया है मुझे, उसका मुझे बेस कितना दिया है, मतलब रेडियस फोर मीटर दिया, ठीक है। If three times sum of areas of two circular faces, मतलब आप ये कहोगे ये वाला फेस और ये वाला फेस, इसका three times, three times of sum of two faces is twice the area of curved surface area. Curved surface area of cylinder is how much? 2 pi r h. यहाँ पे से करोगे perimeter of base into its height, perimeter क्या हुआ 2 पाई आर और हाइट होगी एच। तो चलिए करते हैं three times, if three times sum of areas of two circular faces, यानी pi r square plus pi r square is equal to twice the area of curved surface area, यानी two times of curved surface area two pi r h. देखो कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला याद रखना क्या होता है मेरे पास, perimeter of base, perimeter of base into its height. Clear? यानी three into of two times of pi r square is equal to four into of pi r h. देखो पाई से कटा पाई, इस आर से कटा आर, तो ये कितना आ गया six into r is equal to four h. तो सिक्स इंटू आर कितना दिया हमें चार is equal to four h, तो हाइट यहां से कितनी आ गई six, it's metre, yes it's metre, clear. अब मुझे क्या बोल रहा है ये, then capacity of the tank. अब फटाफट मुझे कैपेसिटी बता दो भाई कितनी निकलेगी इसकी। आपको फॉर्मूला पता, आपको सब पता, सब बता रखा है, जल्दी से बताइए कितनी निकलेगी। इन टर्म्स ऑफ पाई दिया हुआ मुझे, तो पाई आर स्क्वायर एच, यानी pi into of four into four into six, तो चार चौको सोलह छह छियानवे, यानी ninety six pi metre cube is the right answer, option number B. Clear. तो that was very interesting question, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट पे चल रहे हैं। क्लियर हो गया, होपफुली ये क्वेश्चन क्लियर हो जाना चाहिए आपको अच्छे से, जल्दी से नोट कीजिए इसको प्लीज। चलिए let us move down to the next question of this brilliant session. बहुत अच्छा सेशन है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलिए, the volume of the volume of metallic cylinder is pipe is 3564 centimeter cube. If its external radius is 12 centimeter cube and thickness is 3 centimeter, then the length of the pipe. ये क्वेश्चन शायद नेक्स्ट पिछली क्लास में भी ऐसा हमने क्वेश्चन किया था <coughs> थिकनेस वाला, उसमें मुझे याद नहीं कि वॉल्यूम में कंपेयर की थी या क्या किया था, बट ऐसा क्वेश्चन हमने किया जरूर था, दैट इज कंफर्म। क्लियर। देखो क्या दिया, the volume of metallic pipe. सबसे पहले मेटेलिक पाइप बनाते हैं, और याद रखिएगा मेटेलिक, अगर मेटेलिक पाइप बोलो सिलेंड्रिकल ना ही बोला ना, अगर पाइप बोलता है तो डेफिनेटली वो सिलेंड्रिकल ही होगी, कोई और शेप में नहीं होगी वो, डेफिनेटली ध्यान रखिएगा। <coughs> तो भाई ऐसे करके मेरे पास इसका टॉप हो गया, ये मेरे पास बॉटम हो गया, ठीक है। <coughs> अब वॉल्यूम क्या दिया है, इफ एक्सटर्नल रेडियस, इसका मतलब ये मेरे पास कौन सी पाइप है, ये मेरे पास होलो पाइप है, क्योंकि अगर होलो नहीं होगी तो थिकनेस कैसे होगी, तो पूरा रेडियस जो डायमीटर होगा वही थिकनेस होगी पाइप की। बट इसने मुझे क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला है कि थिकनेस इज थ्री सेंटीमीटर, इसका मतलब ऐसे कुछ है मेरे पास, <coughs> ये दिया मेरे को इसने थ्री सेंटीमीटर, ठीक है, ये थ्री सेंटीमीटर दिया। चलिए, इसका मतलब जो मेरे पास आउटर रेडियस था, मतलब रेडियस आउटर, पूरा रेडियस कितना दिया मुझे, ये बारह दिया, अगर ये तीन है तो ये ये आर हो गया मेरे पास, और आर कितना आ गया मेरे पास, बारह माइनस तीन यानी कितना, आर मेरे पास क्या, मैं लिख देता हूं, आर मेरे पास आउटर रेडियस, आउटर रेडियस, और आर मेरे पास क्या छोटा इनर रेडियस। क्लियर। अब ध्यान से सुनो, मेरे को निकालना क्या, बेसिकली मुझे कौन सा पोर्शन निकालना आपको पता है, बेसिकली मुझे कौन से पोर्शन की वैल्यू निकालनी है आपको पता है, मैं बताता हूं जरा। ये वाला जो मैंने ग्रीन वाला पोर्शन किया ना, दिख रहा है ग्रीन पार्ट, यस, ये वाला जो ग्रीन पोर्शन है ना, we have to find out the value of this portion, because इसी पोर्शन में मेरे पास जो आयरन या जो भी मेरे पास मेटल है वो इस एरिया में, बाकी सारा खाली है। तो बनेगा रंगा रंग चित्र कितना बढ़िया लग रहा है ना भाई। चलो इसका मतलब अब मुझे क्या करना होगा, देखो अगर मैं सिलेंडर की वॉल्यूम की बात करूं होती है pi r square where r is the radius, तो सॉलिड सिलेंडर होता है। बट अगर मैं होलो सिलेंडर की बात कर लूं ना, अगर मैं बात करूं होलो सिलेंडर की, होती है pi r square minus r square into of h. Clear? तो मुझे क्या पूछ रहा है, मुझे वॉल्यूम भी गिवन है, मुझे आर भी पता, आर कितना हो गया मेरा यहाँ पे 12 सेंटीमीटर और ये कितना हो गया 9 सेंटीमीटर। आर आर पता है, फटाफट निकाल के 15 सेकंड दे रहा हूं, कमेंट सेक्शन में आंसर आना चाहिए सबका। <coughs> जल्दी से बताइए क्या आंसर है, जल्दी से मुझे आंसर बताइए इसका। चलो जब तक आप कर रहे हो मैं भी कर लूं, प्लीज पॉज करिएगा इसको। 22 by seven into of r square कितना है मेरे पास, यानी 12 का स्क्वायर माइनस ऑफ 9 का स्क्वायर इंटू हाइट मुझे निकालनी है, और ये किसके बराबर है 3564। देखो थोड़ा सा कैलकुलेशन को कम करेंगे, मेरे पास एक फॉर्मूला होता है वो काम आएगा, a square minus b square algebraic formula, ये क्या होगा a plus b into of a minus b. ध्यान रखिएगा बहुत जगह काम आएगा आपको। होपफुली ये आपने डायग्राम नोट कर लिया होगा, थोड़ा सा मिटाने का मैं चाहूंगा ताकि मुझे थोड़ा स्पेस मिले। चलिए स्टूडेंट्स अब बारी आती है कैलकुलेशन की, इसको मैं मिटाई देता हूं ताकि मुझे वहां पे हमें इजीली लिख सकूं इसे। चलिए यानी बाईस बटे सात इंटू बारह प्लस नौ कितना हो गया इक्कीस आ गया, बारह माइनस नौ तीन आ गया, into h is equal to three five six four मुझे फाइंड आउट करना है। क्लियर? चलो भाई कैलकुलेशन करते हैं जरा इसकी। देखो सात या इक्कीस, तो हाइट मेरे पास एक परफेक्ट नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे हाइट मेरे पास परफेक्ट नंबर दिया हुआ है तो डेफिनेटली कटेगा ही कटेगा। देखो ग्यारह पहले से दो से काटो, ग्यारह वन सेवन एट टू, देखो आठ एक नौ सात एक नौ सात दो नौ, तो इसका मतलब ग्यारह से कटेगा ग्यारह, ग्यारह कम ग्यारह कितना बचा यहाँ पे छह आठ, ग्यारह छह के छियासठ, one sixty two, one sixty two, एक मिनट रुकिए, ये कितना बचा मेरे पास ग्यारह से ग्यारह कम ग्यारह कितना बचा मेरे पास सिक्सटी एट, ग्यारह छह के छियासठ और वन सिक्सटी टू, छह दो आठ एक नौ, तो क्या जा रहा है बिल्कुल जी, तीन पंजे पंद्रह और तीन चौके बारह, तो ये कितने से गया अठारह से, तो eighteen is the right answer option number एक। क्लियर? थोड़े कैलकुलेटिव क्वेश्चन इसलिए करवाए आज मैंने ताकि आप लोगों को अगर कैलकुलेटिव क्वेश्चन आते हैं, वैसे आ जाते हैं पेपर में, अगर आए तो आप डरे ना।
ठीक है, इसीलिए सेशन था कि थोड़ा सा पता चलेगा कि वाइड एंगल कैसे आपने यूज करना है पेपर में। क्लियर, जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, last question of the session. चलिए, the base of a right prism, देखो प्रिज्म डायग्राम कौन सा होता है जो टॉप से बॉटम बिल्कुल सेम रहता है, ध्यान रखिएगा। Is a triangle whose sides are आठ पंद्रह सत्रह। देखो आठ पंद्रह सत्रह आपको पता चला, आठ का स्क्वायर चौसठ, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, तो ये कितना होगा टू एटी नाइन, जो कि क्या होता है सत्रह का स्क्वायर, यानी पाइथागोरस ट्रिपलेट आपके पास है। बेसिकली मेरा स्ट्रक्चर कैसा है, ऐसा स्ट्रक्चर है ये आठ पंद्रह सत्रह, और ऐसे कैसे ऊपर उठा हुआ आठ पंद्रह सत्रह, क्लियर, ऐसे करके मिला हुआ, मतलब ऐसा ही स्ट्रक्चर सेम टू सेम ऊपर है, ऐसा का ऐसा ही ट्रायंगल जो बेस से उठा है वैसे वैसे ऊपर तक गया हुआ। बस बेसिकली आप ये ध्यान रखो कि मैंने क्या बताया आपको, ही छोड़ दो। क्लियर, ये क्या हो गया मेरे पास <coughs> सत्रह। अब देखो क्या दिया मुझे, and its lateral surface area is 480। देखो कोई भी मेरे पास प्रिज्म डायग्राम होता है ना, उसका लेटरल सरफेस एरिया, और क्या बोलोगे इसको, curved surface area, lateral surface area बोलो या कर्व्ड सरफेस एरिया बोलो, बोथ आर सेम थिंग। वो क्या होता है बताया था मैंने, perimeter of base into its height. Clear, ये कितना दिया मुझे 480। पेरीमीटर ऑफ बेस कितना है 15 प्लस 17 प्लस 8 into height is equal to 480। ये कितना आ गया मेरे पास 15 प्लस बत्तीस चालीस, तो 40, हाइट कितनी आ गई बारह, बारह सेंटीमीटर की हाइट। क्लियर, ये कितना हुआ पच्चीस और पंद्रह चालीस। क्लियर, अब मुझे एक बात था, अगर हाइट मेरी बारह सेंटीमीटर है और मुझे क्या निकालना है, मुझे इसकी वॉल्यूम निकालनी है, इसकी वॉल्यूम क्या होगी, देखो वॉल्यूम बताओ मुझे क्या होगी इसकी, प्लीज। याद रखना कोई भी प्रिज्म डायग्राम है ना, उसकी वॉल्यूम है area of base into its height. Clear, area of base into its height, ये इसकी क्या होगी, ये हमारे पास इस क्वेश्चन में गिवन वॉल्यूम होगी। तो मेरे पास वॉल्यूम क्या है, मेरे पास एरिया ऑफ बेस कितना है मेरे पास, देखो राइट एंगल ट्रायंगल है, 90 डिग्री है, राइट एंगल ट्रायंगल का area one by two into eight into fifteen, और हाइट अभी निकाली है मैंने बारह, तो पंद्रह चौके साठ, साठ गुना बारह कितना हो गया सात सौ बीस centimetre cube. Option number C is the right answer. Clear, सात सौ बीस सेंटीमीटर क्यूब इज द बिल्कुल सही आंसर इस क्वेश्चन का। Clear, I think one more question we are left with, जहां तक मुझे देखने को मिल रहा है शीट में ये क्वेश्चन बचा हुआ अभी। क्लियर, जल्दी से इसको नोट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए स्टूडेंट्स। क्लियर, नोट कर लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन। और लास्ट वाला क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लास्ट वाला क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज की क्लास में।
चलें जी, चलो क्या दिया है, the volume of a wall whose height is 10 times its width. Last last class या पिछली कक्षा में भी हमने ऐसा प्रश्न एक किया था, तो डरने की जरूरत नहीं, सिर्फ और सिर्फ करने की जरूरत है। क्या दिया, the volume of the wall whose height is 10 times its width, मतलब हाइट और विड्थ का रेशियो क्या दिया मुझे, 10 ratio 1, and whose length is 8 times its height, और जो उसकी लेंथ है वो उसकी हाइट का 8 टाइम्स है, और उसकी वॉल्यूम कितनी दी है, देखो बाई चांस ना भी पता चले ना तो ये डायमेंशन की तरफ देखा करो, मीटर क्यूब, मीटर क्यूब मतलब volume 51.2 metre cube. What is cost of painting the wall on one side of the rate of 100 per metre square. ये थोड़ा अलग क्वेश्चन है, मतलब एक सिंगल वॉल को पेंट करना चाह रहा हूं, वॉल को पेंट नहीं करना मुझे, पहले वॉल्यूम भी दी है, वहां से कुछ निकालना पड़ेगा, हाइट विड्थ मुझे क्या निकालना देखते हैं। चलो लेंथ ब्रेड्थ हाइट तीनों ही निकालनी पड़ेंगी क्योंकि तीन टर्म्स पी या के होगा। चलो जी, मुझे दिया है length into breadth into height कितना दिया मुझे 51.2 मीटर क्यूब। तो सबसे पहले we have to find out the value of length breadth and height. चलो हाइट is, height क्या, हाइट और इसका रेशियो दिया है, ब्रेड्थ बोलो विड्थ बोलो same thing. Height is 10 times the width, मतलब ये क्या 10 और ये 1, clear. And his length is 8 time its height, length 8 times है, रेशियो प्रोपोर्शन का बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट लग रहा है, देख लो। 10 आई यहाँ पे आ गया, 1 यहाँ पे आ गया, तो 80 10 एंड 1, इसको मैं ले रहा हूँ 80 P 10 P and P, यानी मुझे क्या दिया है 80 P multiply 10 P multiply P किसके बराबर दिया है 512/10, ऐसा ही कुछ दिया, क्लियर। अच्छा ये कितना होगा मेरे पास, अगर मैं इसको ध्यान से कंसीडर करूं, मैं काटूंगा नहीं शुरू में, देखो ये कितना होगा 800 P cube is equal to 512 by 10, P cube basically आ कितना गया मेरे पास 512 बाई 800, एक जीरो रहा 1000। इसे अगर मैं 8 से काटूंगा कितने में जाएगा 64 टाइम्स, और ये कितने टाइम्स जाएगा 1000 टाइम्स, क्लियर। अगर ये 64 टाइम्स गया, 1000 टाइम्स गया, कितना है 4 डिवाइडेड बाई, यानी ये कितना होगा 4 का क्यूब अपॉन 10 का क्यूब, यानी कितना आ गया 0.4, 4 बाई 10, यानी मेरे पास क्या आ गया 0.4 आ गया। यानी मेरे पास जो लेंथ होगी कितनी होगी 18 इंटू 0.5, यानी कितना एल, एल कितना होगा 32, ब्रेड्थ कितनी होगी 4, और लेंथ के सॉरी हाइट कितनी होगी 4, और ब्रेड्थ कितनी होगी 0.4। ये मुझे डायमेंशन बेसिकली मेजर करनी थी, पता करनी थी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, जो मैंने कर ली है, क्लियर। अब मुझे क्वेश्चन क्या करना है, painting the wall on one side at the rate. अब पेंटिंग द वॉल मतलब एक साइड की वॉल को पेंट करना है, ऐसे करके, मतलब बेसिकली मेरे पास ऐसा कुछ दिया हुआ स्ट्रक्चर, हाँ ऐसा कुछ दिया हुआ वॉल है ये, बट वो कह रहा है भाई एक साइड की वॉल, एक साइड की वॉल मतलब लेंथ इनटू ब्रेड्थ या length, basically length into height, ये लेंथ होगी और ये क्या होगी, हाइट होगी, तो बत्तीस गुना चार क्या हो गया, एरिया हो गया, ठीक है जी। लेंथ कितने बत्तीस, हाइट कितने आ गई चार, बत्तीस गुना चार कितना हो गया वन ट्वेंटी एट, और एक मीटर के लिए कितना पैसा दिया हंड्रेड, तो कितना हो गया one two eight double zero. इसको सिर्फ और सिर्फ एक मीटर के लिए कितना पैसा दिया है, अगर बेसिकली मैं थोड़ा कलर चेंज करके बताऊं, एक मीटर स्क्वायर के लिए कितना पैसा है हंड्रेड, तो वन ट्वेंटी एट के लिए कितना हुआ double zero. Answer is option number C is the right answer. Clear? That was very brilliant question of this session. बहुत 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 अच्छा क्वेश्चन था, बिकॉज अभी तक जो मैंने किया वहां पे क्या था, चारों वॉल्स का निकालो, ये कर लो वो कर लो, बट यहाँ पे एक सिंगल वॉल की बात आ रही है, तो सिंगल वॉल की बात मतलब आपको ये लेना है और सिर्फ ये लेना है, ये ये इसका एरिया कितना होगा, लेंथ और इस हाइट। क्लियर? ब्रेड्थ मत लेना, गलत हो जाएगा ये, ठीक है। चलिए, तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए channel as well as the video. मैं फिर आपको बता दूं बेटा एक बात कि नंबर वन है क्योंकि 41 सिलेक्शन है 2021 में, 27 प्लस सिलेक्शन है 2022 में। अगर आप अभी भी एक अच्छी टेस्ट सीरीज की वेट कर रहे हैं या देख रहे हैं या सर्च आउट कर रहे हैं तो abhimanu IAS से बेस्ट टेस्ट सीरीज कोई हो ही नहीं सकती, बिकॉज इसमें 26 टेस्ट दिए हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज की है। कंप्लीट general studies के चार टेस्ट हैं, सी सेट के इसमें चार टेस्ट दिए हुए हैं। क्लियर? और अगर हरियाणा जीके की बात करें, मिनिमम दस से पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए हैं इसमें प्रीलिम्स में, पांच सौ एमसी क्वेश्चन मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ कितने में, फोर हंड्रेड में। तो इतना सारा डेटा मिल रहा है आपको। क्लियर? तो प्लीज सारे के सारे लिंक मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.